नमस्कार किशान भाईयों आपको इस ग्यहूं के खेत में जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं यह ग्यहूं है और लगभग कितने दिन का यह ग्यहूं हो गया है एक सवा महिने का यह ग्यहूं है उस हिसाब से ग्रोथ इसका जो है अभी नॉर्मल है अभी यहां पर साइं क्रॉप साइंस प्राइवेट लिंटेड कंपनी का साइं पावर प्लस हम इस प्रे कराने जा रहे हैं जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे एक किसान भाई हैं आपका संतोसापोर आपका ब्लॉक समसाबाद पढ़ता है समसाबाद जिला फरुकाबाद जिला फरुकाबाद तो अभी जो है यह साइं पावर प्लस डाल कर आपको क्या लाब मिलेगा मैं आपको बता दू यह डेमो लगाने का उद्देश यह है कि इससे आप ग्योहूं में क्या अंतर आ रहा है वो आप जान सकें पहला अंतर आएगा साइं पावर प्लस डालने के बाद कल्लों की संख्या अधिक होगी दूसरा अंतर आप देखेंगे कि इसका जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो बहुत अच्छा होगा तीसरा जब आपका दाना ग्योहूं मिल्किंग स दाना निकलता है यहूं का कारण उसका यह होता है कि एक तो nutrition deficient होते हैं दूसरा जब लपट चलती है पचुआ हवा जिसे बोलते हैं यहां छेतरी भासा में तो वो सुखा देती है एक पानी जरासा भी अगर लेट हो गया तो उत्पादन कम हो जाता है यह क्या करेगा साइ nutrition से भड़ा हुआ है minerals, metaller, samino acid, folic acid, सारे सूश्म पोशक्तत यहां तक की कारवन भी इसके अंदर विद्धिमान है एक कारवन इसमें जो पड़ा हुआ है इतने पाउच में यह एक एकड़ के जो है 500 ml जो है एक एकड़ का डोज है इस 500 ml साइं पावर प्लस में पांच ट्राली गोवर की खाद के बरावर कारवन भी इसमें पाया जाता है 100% आरगेनिक है कोई नुकसान दे नहीं है इसको जो भी किसान भाई इस्तेमाल किये हैं अभी पिछली फसल जो आलू की हुई है उसमें लोगों ने 50% तक जो है उत्पादन अधिक पाया है जिन लोगों ने साइं पावर प्लस डाला है तो आप जो है इसका इस्प्रे हम यहां करवाने जा रहे हैं सभी संतोसा पूर ग्रांग